मुख्य मंत्री निरोगी रजस्तान चिरंजीवी स्वास्त सिवीर का पहला केम्प साहरा की करदा में हुआ आईजी 300 से ज़्यादा लोगों को मिला लाब साहरा पंचत सिमिती की ग्राम पंचत करदा में मुक्य मंतिर निरोगी राजस्तान चिरंजीवी स्वास्त सिवीर का आगाज हुआ जिसमें ग्रामेडों ने बढ़ चरकर हिसा लिया अपनी स्वास्ते से जुड़ी समश्या को लेकर सिवीर में पहुचे कायरे करम में साहरा उपरदान भारत सियं भारत भी पहुचे और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लाब लेने को कहा जानकारी के लिए आपको बता दे कि सिवीर में पैसिपिक होस्पिटल से पांच विसेसक के पहुचे जिसमें नेत्र, फिजेशन, आयुर्वेदिक बाल चिकित्सक मौझूद रहे सिवीर सुबर 9 बजे से साहे 5 बजे तक आयजित हुआ जिसमें 300 से ज़्यादा लोगों ने अपने स्वास्त को लेकर चिकित्सा परामर्ष लेकर उचित दवया प्राप्त करी आपको बता दे कि 7 मरीजों को मोट्याबिन के ओप्रेशन के लिए उदेपूर रेफर कर दिया गया वहीं एक मरीज को अपने तालू से संबंदित बिमारी थी जिसके कारण उसको बोलने में परेशानिया हो रही थी उसको ओप्रेशन के लिए माउंट अबू ग्लोबल होस्पिटल में बेजा साथ ही विक्रम सियं पिता नान सियं उम्र साथ वर्स का बच्चा से केम्प में अकेला पहुँच गया जिसमें उसको जन्म से ही कुबर्ट निकलने की समश्या थी सिवीर में बच्चों की सायता की कई और उसको चिकिसक से मिलवाय गया जिसको चिकिसक ने चेक किया परंतु बोले की इसको उदेपूर औरतों में दिखाना पड़ेगा परंतु इसका जन्म जात होने से समश्या से निजात नहीं मिल पाएगी सिवीर में 27 लोगों को कोवीड टिका लगया इस दोरान गोगुंदा सी एमेचो राम सी एं मीना बरवड़ा पी एस सी सी डॉक्टर जितेंदर सी एं डॉक्टर किर्ती साहिरा उपरदान भारत सी बारत सरपंच टमूबाई उप सरपंच बिंदू टेलर संबू सी एं कमलेस पालेवाल पेरुलाल कलाल साहित अस्पताल के इस्टाप वजन परतिनेदी मौजूद रहे